Hello everyone, welcome back to this channel. This video is very important for JEE 2024 aspirant और स्पेशली अपने उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो इस साल josaa counselling में इन्वॉल्व होने वाले हैं। दोस्तों, कल शाम को josaa की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर एक नया अपडेट आया है। वो नया अपडेट क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करेंगे ना, josaa dot N I C dot in, उसके बाद न्यूज़ एंड इवेंट वाले पोर्टल पर आप क्लिक करिए। देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन क्या है, josaa 2024 schedule, मतलब 2024 का counselling का पूरा schedule, ऑनलाइन रिपोर्टिंग टाइम क्या है, first round, second round, third round कब ओवर होंगे, चॉइस फिलिंग्स कब लॉक होंगी, ये पूरा शेड्यूल यहाँ पर अपलोड कर दिया गया है। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपका एक नया पोर्टल ओपन होगा और आप देख पा रहे होंगे लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर एक पीडीएफ को डाउनलोड करने का ऑप्शन है और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो इसके बाद आप देख पा रहे होंगे this is a complete schedule of event of a josaa 2024 online reporting. तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके अपने डिवाइस में सेव कर लीजिएगा। इस पीडीएफ में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो मैं ब्रीफली आपको इस वीडियो में बता देता हूं। And this video is very important for all of you. मैं पहले ही बता देता हूं, कई बार क्या होता है कि कुछ चीजें हमें पता नहीं होती और कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स और कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमारी मिस हो जाती है, जिसकी वजह से हम डिजर्व करते थे एक अच्छे कॉलेज में एक अच्छी ब्रांच, लेकिन just because of lack of information हमारे पास ये एक बेटर अपॉर्चुनिटी मिस हो जाती है। एक छोटा सा वीडियो है, मैं ब्रीफली फटाफट आपको एक्सप्लेन करूंगा कि आपके लिए इस josaa counselling में कौन-कौन सी डेट्स इंपॉर्टेंट हैं और आपको counselling के दौरान किन चीज़ों का ध्यान रखना है। देखिए, जैसा कि आप यहां पे ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे दोस्तों, नाइन्थ ऑफ जून संडे को JEEAdvanc का रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है। हमारे कई सारे जेईई एस्पिरेंट इस समय एडवांस के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं और I wish कि आप जितना डिजर्व करते हैं आपकी रैंक उतनी बेहतर आए, मतलब आपके रिजल्ट में उस तरह की गड़बड़ी देखने को ना मिले जैसे कि आप सभी ने अभी देखा होगा नीट के रिजल्ट में देखने को मिली है। और वैसे एडवांस का पेपर है तो डेफिनेटली मुझे पूरी उम्मीद है कि इस तरीके का कोई भी गड़बड़ मामला देखने को नहीं मिलेगा। तो भाई मेरी तरफ से बेस्ट विशेज हैं सभी के लिए जिनका एडवांस का रिजल्ट आने वाला है। नाइन्थ ऑफ जून को जैसे ही एडवांस का रिजल्ट आएगा उसके बाद दोस्तों josaa counselling का प्रोसीजर स्टार्ट होता है। जैसे कि आप यहाँ पे ऑब्जर्व करिएगा, candidate registration and choice filling. Candidate registration और चॉइस फिलिंग जो है ना वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी कब, टेंथ ऑफ जून को, मतलब मंडे से शाम को पांच बजे से। मतलब पांच बजे के बाद आप josaa counselling के पोर्टल पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और उसी के साथ आप यहाँ पर अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं।
देखिए दोस्तों, ये चॉइस फिलिंग जो है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि जब हम चॉइसेस को फिल कर रहे हैं उस समय किस कॉलेज की किस ब्रांच को हमें किस प्रायोरिटी ऑर्डर में फिल करना है। मुझे याद है कि जब 2010 में मेरा जेई का रिजल्ट आया था और उस समय भी मुझे काउंसलिंग करनी थी, तो कुछ इसी तरीके का प्रोसीजर रहता था। तो मैं पाँच से छः दिन तक इस बात को लेकर के कंफ्यूज रहा। उस समय इतने रिसोर्सेज भी नहीं थे जहाँ से मुझे हेल्प मिल सके कि मुझे फिलिंग जब करनी है तो किस कॉलेज की किस ब्रांच को प्रेफरेंस देनी चाहिए। तो देखिए, मैं आपको ये कहूँगा कि इस केस में आप क्या करें ना, सबसे पहले काम जरूर करिएगा। आपको यहाँ पर जो josaa की वेबसाइट है ना, उस पर अगर आप थर्ड वाला ऑप्शन देखें ना, ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक्स लिखी हुई है। मतलब यहाँ पे सभी I I Ts, N I Ts, triple I Ts and government funded G F T I colleges जो हैं उनकी ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक्स क्या है। मतलब कोई भी कॉलेज की पर्टिकुलर ब्रांच किस रैंक पे ओपन हुआ और किस रैंक पे क्लोज हुआ, ये आपको 2023 के सारे रिकॉर्ड्स मिल जाए। ये आपकी हेल्प करेगा to decide the preference order. इसके अलावा प्रेफरेंस इस बात पे भी डिपेंड करेगा कि यार आपके आगे की फ्यूचर की प्लानिंग क्या है, आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है। जैसे आप में से कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो स्टूडेंट्स सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बीटेक डिग्री लेना चाहते हैं, लेकिन उसके बाद उनके फ्यूचर प्लान्स कुछ और हैं, तो उनके लिए ब्रांच ज़्यादा मैटर ही नहीं करती, उनके लिए मैटर करता है कॉलेज। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो डेस्परेट हैं कि मुझे एक अच्छा इंजीनियर बनना है, मुझे एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, तो उनके लिए भाई ब्रांच ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रेदर देन द कॉलेज. तो देखिए हर तरह की कैटेगरी है, लेकिन मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा, वैसे होपफुली आप में से कई सारे लोगों ने देख भी लिया होगा, क्योंकि देखो आपको जेईई मेंस की तो सीआरएल रैंक आ चुकी है और एडवांस की आने वाली है, तो रैंक्स और एडवांस का एक रफ आइडिया तो आपको लग ही गया है क्योंकि आंसर की रिलीज हो चुकी है। तो आपकी रैंक ऑलमोस्ट किस रेंज में आने वाली है, अगर आपको आइडिया नहीं लग रहा तो मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना हमारा एक रैंक प्रेडिक्टर दिया हुआ है, आप वहां पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि लगभग आपकी रैंक पर या आपके मार्क्स पर आपको कौन-कौन से कॉलेजेस अलॉट हो सकते हैं। वो जो रैंक प्रेडिक्टर है ना, वो आपकी इसमें हेल्प करेगा। तो भाई ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक्स यहां से देखने का, उसके बाद क्या करना, जब चॉइस फिलिंग करें ना तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में होना चाहिए। डिक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब क्या है, मतलब प्रायोरिटी में वो कॉलेज और वो ब्रांच ऊपर होनी चाहिए जो टॉप प्रायोरिटीज हैं आपकी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, कोई भी ब्रांच या कोई भी कॉलेज आप लेने में इंटरेस्टेड नहीं है तो प्लीज आप उसे फिल भी मत करिएगा।
मतलब हमेशा याद रखिएगा कि जब चॉइसेस फिलिंग की जा रही है तो वो ब्रांचेस हमें हमेशा ऊपर फिल करनी चाहिए जिनके मिलने की प्रोबेबिलिटी कम है और हमारी प्रायोरिटी लिस्ट में ऊपर है, या हम ये कह सकते हैं उस ब्रांच को उन लोगों ने सेलेक्ट किया था जिनकी रैंक हमसे और बेहतर आई थी। मतलब जिन लोगों की रैंक हमसे 5000 या 6000 इससे भी बेहतर आई थी, उन लोगों की जो चॉइस फिलिंग थी तो वो आपको ऊपर फिल करना चाहिए। जैसे मैं तो सिंपल सी बात ये कहूँगा कि भाई जैसे कि आपको पता है कि किसी भी गिवन कॉलेज का जो सीएस ब्रांच है उसका क्लोजिंग रैंक्स काफी ऊपर रहता है। अब आपको किसी गिवन कॉलेज में सीएस मिल रहा है या नहीं मिल रहा है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चॉइस फिलिंग में इस बात का ध्यान रखिए कि प्रायोरिटी लिस्ट में ऐसी ब्रांचेज आपके टॉप लेवल पे होनी चाहिए। इसके बाद देखना भाई, इसके बाद नेक्स्ट जो डेट इंपॉर्टेंट है वो है आपके लिए 15 जून। 15 जून को क्या होने वाला है? Display of mock seat allocation. और इसमें एक और बात बता दूं, ये जो मॉक सीट एलोकेशन होगा ये किस बेसिस पे होगा? ये है आपका 14 जून को। कब? 14 जून को शाम के, एक मिनट, यस, 14 जून को, यहां, यहां पे लिखा हुआ है 14 जून को शाम के 8 बजे तक जिन लोगों ने चॉइस फिलिंग कर दी होगी उस बेसिस पर आपको यहां पे सीट का एलोकेशन होगा, जो कि कब होगा? 15 को। अब आप में से कई सारे लोगों को मॉक सीट एलोकेशन के बारे में नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता दूं इसका मतलब क्या। जितने भी लोग चॉइस फिलिंग करेंगे उन चॉइस फिलिंग के बेसिस पर आपको कौन से कॉलेज मिलने की प्रोबेबिलिटी है वो आपको दर्शाया जाएगा। उसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको यही कॉलेज और यही ब्रांच मिलेगी, मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं, ठीक है। मतलब आपने जो चॉइसेस फिल करी हैं या इस साल जितने भी स्टूडेंट्स ने 14 जून शाम के 8 बजे से पहले जो चॉइसेस फिल करी हैं उसके बेसिस पर आपको ये कॉलेज मिल सकता है। देखिए इससे हमें एक बहुत बेहतर आइडिया लग जाता है। ये मॉक सीट एलोकेशन जब मैंने जेई का एग्जाम दिया था तो उस समय नहीं हुआ करता था, लेकिन ये फीचर आजकल आ गया भाई। अब इससे क्या होता है ना, आपको क्या आइडिया लगता है कि फॉर एग्जाम्पल आपको आईआईटी रुड़की में मैकेनिकल मिला, तो अब आप ये चेक करिएगा कि उसके ऊपर और उसके नीचे आपने क्या ब्रांचेस फिल करी। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने उसके ऊपर कुछ ऐसे कॉलेजेस और ब्रांच फिल कर रखे हों जिनकी closing rank even IIT Roorkee mechanical से भी कम है, और उसके नीचे जो ब्रांचेस फिल करी हो कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनका जो प्रायोरिटी लिस्ट है वो उसके भी ऊपर है। तो एक मॉक सीट एलोकेशन हमें एक रफ आइडिया देता है कि जो हमने यहाँ पे प्रायोरिटी फिल करी है, जिन कॉलेजेस और ब्रांचेस को फिल किया है, उसका ऑर्डर सही है या नहीं। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पर जो अगली डेट है जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो है आपके लिए 17 जून। 17 जून को आपको display of mock seat allotment, second mock seat allotment होगा। अभी भी मॉक सीट अलॉटमेंट ही हुआ है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो डेट है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है 18 जून।
Candidate registration and choice filling for academic programme under JoSAA 2024 ends. 18 जून के बाद आप अपनी चॉइस फिलिंग को चेंज नहीं कर सकते, अपने प्रायोरिटी ऑर्डर को सफल नहीं कर सकते। मतलब 18 जून वो लास्ट डेट होगी जिसके बाद आपकी चॉइस फिलिंग हमेशा के लिए लॉक कर दी जाएगी। मैं आपको ये भी बता देता हूं, हमेशा का मतलब उसके बाद आप फर्दर राउंड्स में भी चेंज नहीं कर पाएंगे। कुछ लोगों को लगता है कि राउंड वन या टू के बाद चेंज कर सकता हूं, मैं आपको बता दूं लास्ट राउंड तक आप उसे चेंज नहीं कर पाएंगे। एक मेजर अपडेट और है आप सभी के लिए, लास्ट ईयर तक ये जो counselling थी ना ये छह राउंड्स में हुआ करती थी, लेकिन इस बार ये जो counselling है ना वो सिर्फ और सिर्फ पांच राउंड्स में हो रही है। तो यार मैं आपको बता दूं कि अभी आपके पास अच्छा खासा समय है, ठीक है, लगभग अभी आपके पास 10 से 12 दिन बचे हुए हैं। तो अभी से आप लोग अपना कॉलेज और ब्रांचेस का एक प्रायोरिटी लिस्ट बनाना स्टार्ट कर दीजिए। मतलब एक मॉक ड्रिल अभी से करना स्टार्ट कर दीजिए कि जब ये पोर्टल, आप इंतजार मत करिए, अभी से एक मॉक ड्रिल ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक्स को देखते हुए, अपनी प्रेफरेंसेस, अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट, अपनी लोकेशंस को देखते हुए, अपने पेरेंट्स से डिस्कस करने के बाद ये सारी चॉइसेस फिल करना स्टार्ट कर दीजिए। मैंने ये क्यों बोला कि पेरेंट्स से डिस्कस क्यों करिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमने अपनी मर्जी से नॉर्थ ईस्ट फिल कर दिया, या हम सपोज नॉर्थ रीजन में रहते हैं और हमने किसी साउथ का कोई कॉलेज फिल कर दिया, सपोज मैंने आईआईटी मद्रास फिल कर दिया, लेकिन हमारे पेरेंट्स एग्री नहीं हो रहे इस बात के लिए। वो कह रहे हैं कि नहीं नहीं भैया हमारा लल्ला इधर ही रहेगा, हमारे पास ही रहेगा, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में हम भेजना ही नहीं चाह रहे। तो ऐसे बहुत ज़्यादा लोकेशंस के कंस्ट्रेंट भी रहते हैं। तो आप जिस जोन से हैं, आपके पेरेंट्स कहाँ पे आपको अलाउ करते हैं, तो इन सब के बारे में भी डिस्कशन जरूर कर लीजिएगा। मतलब पेरेंट्स के साथ डिस्कशन के बाद ही ये सारी चॉइसेस दोस्तों आपको फिल करनी है, ठीक है भाई। 18 जून को लॉक कर दिया जाएगा। उसके बाद नाइनटीन्थ जून को आपका यहां पर जो भी डेटा है उसका वेरिफिकेशन होगा और वैलिडेशन ऑफ अलॉटेड सीट्स होगा, ठीक। इसके बाद राउंड वन 20 जून आपके लिए डेट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। 20 जून को सीट का अलॉटमेंट होगा। राउंड वन में जिन भी स्टूडेंट्स को सीट अलॉटेड होंगी वो 20 जून को हो जाएंगी। उसके बाद फिर आपका online reporting, fee payment, documents upload, ये सारा प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा। और राउंड वन के लिए ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून को, 24 जून को, this is a last date for the payment, याद रखिएगा ये लास्ट डेट होगी पेमेंट की, इसके बाद फिर आपका पेमेंट नहीं होगा। राउंड वन जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद 27 जून से राउंड टू स्टार्ट हो जाएगा। कुछ आप में से ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको राउंड वन में सीट मिली है लेकिन उन्होंने उस सीट को फ्रीज नहीं किया है, वो आगे उसे भी सफल करेंगे और करना भी चाहिए, मैं आपको रिकमेंड करूंगा डेफिनेटली। कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ स्टूडेंट जो हैं वो बैकआउट कर लेते हैं, तो आगे के फर्दर राउंड्स में आपने जो चॉइसेस फिल की हैं वो सफल करते हुए ऊपर चली जाती हैं। तो उसके बाद राउंड टू आपका स्टार्ट होगा और फिर सेम प्रोसीजर यहाँ पे राउंड टू में भी फॉलो होगा। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों ये देखना कि जो राउंड टू है ना, एक मिनट, यस, जो राउंड टू है उसका last date of fee payment ये होगा एक जुलाई। ऐसा भी होगा कि कुछ स्टूडेंट्स को राउंड वन में कोई भी सीट अलॉट ना हुई हो, लेकिन राउंड टू में हो जाए। अगर राउंड टू में भी ना हो तो घबराना मत, आगे का वेट करना, क्योंकि मैंने आपको बताया कि पांच राउंड तक ये पूरा काउंसलिंग का प्रोसीजर जाने वाला है। तो उसके बाद आपका राउंड थ्री स्टार्ट होगा, फिर राउंड थ्री जो है आपका चार जुलाई से स्टार्ट होगा, नाइन्थ ऑफ जुलाई को एंड हो जाएगा। पीडीएफ में देख लीजिएगा। कई सारे ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं जो कि मैंने देखा है कि उनको पहले दो तीन राउंड में कोई भी सीट अलॉट नहीं होती और लास्ट के राउंड में जाकर के उनको सीट अलॉट होती है। तो अगर आप में से किसी को कोई सीट अलॉट ना हो तो घबराना मत। मैं अपने कई सारे स्टूडेंट्स को जानता हूं जिनकी रैंक्स बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन उन्होंने काउंसलिंग करते समय पेशेंसफुली फिलिंग की और लास्ट राउंड तक वेट किया और उन्हें लास्ट राउंड्स में जाकर के डिसेंट एनआईटीज़ में एक डिसेंट ब्रांच तक मिली है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, फिफ्थ राउंड जो है वो आपका सत्रह जुलाई को है और इसका last date of fee payment जो है वो बाईस जुलाई है, ठीक। इसके बाद ये लास्ट के दो राउंड हैं, that is C SAP counselling. अब ये C SAP counselling is not for IITs. IIT colleges की जो काउंसलिंग है ना दोस्तों, वो फिफ्थ राउंड के बाद फ्रीज हो जाएगी। इसके बाद आपका सीट अलॉटमेंट फ्रीज कर दिया जाएगा, आपको व्हाटएवर जो भी ब्रांच और जो भी कॉलेज मिला है उसके बाद अब फर्दर चेंज नहीं हो सकता। लेकिन इसके बाद एक काउंसलिंग होती है that is for NIT system. NIT system मतलब उन कॉलेजेस के लिए जो एनआईटी, ट्रिपल आईटीज और जीएफटीआईज हैं, उनके लिए काउंसलिंग होती है, that is C SAP counselling. क्योंकि कुछ ऐसी भी सीट्स होती हैं एनआईटीज में, ट्रिपल आईटीज और जीएफटीआईज में कि जो वैकेंट रह जाती हैं, या कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जैसे कि ट्वेल्थ क्लास में हैं और सपोज उनको जो कॉलेज मिल रहा है उससे वो सेटिस्फाई नहीं है और वो ड्रॉप लेना चाहते हैं, तो वो काउंसलिंग से बैकआउट कर गए, तो उन सीट्स को फिल करने के लिए सी सेप काउंसलिंग होती है। और ये C SAP counselling specially dropper students के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है because they don't have options, है ना। ट्वेल्थ के स्टूडेंट के पास तो ऑप्शन है, वो फिर से ड्रॉप लेने का प्लान भी कर सकता है, लेकिन you don't have a option. तो अगर आपको सीट्स नहीं मिलती हैं तो आप लास्ट राउंड तक जरूर जाइए, क्योंकि मैंने ऑब्जर्व किया है कि सी सेप काउंसलिंग में इवन किसी स्टूडेंट की सेवेंटी एट्टी थाउजेंड रैंक भी है ना, तो भी उसे एनआईटी मिला है। हाँ, मैं कह सकता हूँ बहुत अच्छी ब्रांच नहीं मिली होगी, लेकिन फिर भी एक डिसेंट एनआईटी में एक उसे ब्रांच मिली है। ओके, तो ये है ओवरऑल प्रोसीजर। I hope कि मेरी सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। पीडीएफ को डाउनलोड करके एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। और मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि इस josaa counselling में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको जरूरत पड़ेगी। इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं कल, छोटा सा वीडियो है नौ से दस मिनट का, वन पॉइंट फाइव एक्स पे करके उसे जरूर देख लीजिएगा। और उसका जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा कि आपको josaa counselling के लिए किस किस डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी और आपको वो सारे डॉक्यूमेंट्स अपने क्या रखने, रेडी रखने। Okay, thank you, bye bye.